तो भारत और आस्ट्रेलिया के बीच में 9 फेवेवरी से टेस्ट मैच सीरीज की शुरुआत हो रही है और बहुत ही बड़ा ये टॉर्नमेंट है असमें कोई डाउट नहीं है भारतिय टीम भी प्रिपरेशन कर रही है लेकिन आपको बता दे कि भारतिय टीम के लिए एक प्रॉब्लम उनको हुई थी लेकिन अब ख़बर आ रही है कि लगातार वो वहाँ पर नेट्स में गेनबासी कर रहे हैं और रिलाइबल सोर्से से इंफर्मेशन आई है कि जस्पीट बॉम्रा को चुना जा सकता है तीसरे चौथे टेस्ट मैच के जो शुरुआत है वो एक मार्च को होगी धरमशाला में और माना जा रहा है कि जस्पीट बॉम्रा वहाँ पर भारतिय टीम में वापसी करते हुए दिख सकते हैं यह वाकई में हम सब के लिए एक प्रॉमिसिंग नीउस है लेट्स हो फ़द बस और स्पोर्स टॉक ने आपको इसके बारे में सबसे इनफर्मिशन भी दी थी कि जस्पीट बॉम्रा हो सकता है कि आखरी दो टेस मैच में या फिर आस्ट्रेलिया के खिलाब जो आखरी तीर एक दिवस्ते अंतराश्ट्रे मैच है वहाँ पर खेलते हुए नसर आएंगे लेकिन एक बार फिर से स्पोर्स टॉक की बाद तसाही साबित होती हुए नसर आ रही है और माना जा रहा है कि तीसरे और चौते टेस मैच के लिए बुम्रा भारती टीम में वापसी करते हुए नसर आएंगे आप बनेड़ी स्पोर्स टॉक के साथ में हर एक इंफर्मिशन आपको यहां मिलेगी